मद्य प्रदेश में कुल 6 टाइगर रिजर्व हैं इनमें से एक है बाधवगर जहां टाइगर टूरिस्टों को रोमांचित कर रहे हैं ऐसे ही दो नजारे देख टूरिस्ट रोमांचित हो गए मसूर बागिन डौटी अपने सावक के साथ घूमती नजर आई तो छोटा भीम को देख टूरिस्टों की खुसी दो गुनी हो गई बता दे कि एक अक्टूबर से सभी टाइगर रिजर्व के कोर एरिया में टूरिस्टों की एंट्री सुरू हो गई है करीब 2 महीने में हजारों टूरिस्ट टाइगर रिजर्व में घूम चुके हैं नوवंबर दिसंबर की बुकिंग भी हो चुकी है, कई सीटे तो फूल हो चुकी है टाइगर रिजर में घूमते हुए टुरिस्टों की टाइगर ब्लेक पैंथर, बाइसन, हिरन, भालू समेट कई जानवरों के देदार हो रहे हैं उम्रिया जिले के बाधवगर टाइगर रिजर्वी की मसूर बागिन है डॉटी वन विभाग ने सोमवार को वीडियो भी जारी किया डॉटी फीमेल सावक के साथ मगदी जोन के जंगल में सैर करती दिखाई दी टुरिस्टों ने कैमरों में उसे कैद किया इसी रिजर्वे में सफारी के दौरान बाग छोटा बीम भी दिखा बाद चाहे बाधवगर की हो या सत्पुरा टाइगर रिजर्वी काना पन्ना संजर डूबरी और पेंच टाइगर रिजर्वी की सभी पार्कों में टाइगर के दीदार हो रहे हैं सत्पुरा टाइगर रिजर्व में तो एक बागीन अपने तीन सबकों के साथ घूमती नजर आ रही है जिसे टूरिस्ट कैमरों में कैद कर रहे हैं सावक कभी उच्छल कूद मचाते तो कभी मा के आसपास घूमते रहें इसके बागी टाइगरे सबकों के साथ जंगल में चली गई इसके अलावा भी कई बार टाइगरों के दीदार हुए हैं राजधानी बोपाल में फिर एक बार टाइगर का मुवमेंट देखने को मिला है सनीवार और रवीवार की रात में वालमी पहाट पर टाइगर घूमते हुए नजर आ रहा है वेट्रैप कैमरे में भी कैद हुआ है यहां वन विभाकी टी में लगातार सर्चिंग कर रही है बता दे कि वालमी की पहाड़ी और कलिया सोट डैम के आसपास बागों का मुवमेंट अकसर देखने को मिलता है कुछ दिन पहले वालमी गेट पर ही करीब दो घंटे तक बाग बैठा रहा था इसके अलावा भी आसपास के एरियू में वे नजर आया है इसी इलाके में फिर से टाइगर का मुवमेंट है